प्रत्र विजिटल बैंकिंग यूनिट्स के लोकारपन समारो में यहां के शामिल हो रहे हैं सब्सक्राइब प्रत्र में तहे दिल से आपका अभावत करना चाहता हूं सर आपने अपने वैस्तम कारिक्रम के लिए अपना बहुत हो समय हमें प्रदान किया है सब्सक्राइब सर इस कारिक्रम में मानी अधित मंत्री महोदया वर आर्बिया गावरंडर हमारे साथ वाशिंटन डी सी युएसे से जुड़े हुए है सब और बैंकिंग वर केंद्र सरकार के अविकारियों के अतिरिक 75 बी यू से वी सी के माध्यम से केंद्री मंत्री गंड मुख्य मंत्री राज्य सकारों के मंत्री गंड सांसर्द मलेज वक्त कई विशिष्ट अतिती हमारे साथ सब जुड़े हुए हैं मैं सर्वप्रतम सब आर्बिया गावर्णर मौदय से निवेदेन करता हूं जिनके दिशार देश में ये पूरे कारिक्रम बीबी यू परियोजना की परिकल रहकर जिदेन करते विशा नमसकर घृब मिनिस्टर अटृब अनुड अड़ी गोणकार तर्व नेच हूएर न्याजनुतर हो और ये हमारे सब्सक्रण का गेसम करा वेदिश ऑं। मोद मौदर्क सब्सक्रानि टार्ष फूर्य ऑमिनेस्टर संटंड्न्स आंटर्ण कि तार भस्कारिब्टा ग। अजयर्ट अज़ खर जोज अजय जूड़ारा ट। खंड पाम्रिटम्नेश के अधिसंग अजयर्वूलिश्ट। ग्राइव अजन। अजयर्वाट डिदि यंजिक तार पर्विलेश अजयर्व रूवाब। इस मुंझे त्यूर्फ तो इस प् आजादीच अमरित महुटसाब, in the joint initiative of the Government of India, the ावबक, the Indian Banks Association and the various participating commercial banks. In recent years, digital banking has emerged as a preferred channel for delivering banking services across the country. The Reserve Bank has been taking progressive measures to improve availability of digital आनस्मेंकर क्यां दन्यकी जैусовich कर्या नामस्मान अंपने मेली अधी अजिए प्रजैकर अविद है। अजली कि अधने प्रश्राब्समिंस्ट कर्टीक है और अजरे किढ कpremise का इंधर, जुझ सकनकी पंप fan об Kathy can realize P बजस्त एक प्योर्चाब कि इन इड ऑप तर फट अवीग में है कर दोप पर खर पूंद बीज बीज रेस पूसितियों हूत हैंने इन एक इन वे जुट तेजिए उन फट्टीव को दूंद सेप्स प्य कर चाह इंट सेप्ट अप्यू फ्यूंट ऑ्र उन फिर दिप्स इं and innovation in the banking space the establishment of DB news is a step to further augment the digital infrastructure in the country this will act as an enabler in the ecosystem and will improve customer experience by facilitating seamless banking transactions the reviews will जा कंवान, और फस्ट वीन कांवाने प्रोब चर्प्ति पीनीजिट नाइन, इंड प्रोगाज़ प्रोब्साओ प्रोलीज खर्वाजिटी प्रोग फिंट्वेजित अपर्टि ऩूजडियर्भ रफिर विविर विविट्र में, प्रोगच ट्रूविज्ट आफे तो एंग दिडिटल पसेिंग स्मॉल टिकेट और MSME जोंस, श्राइं प्रिक जोंस, बॉक्तिंगारी, जोंस स संसिंगारी छॉर्समान ये ऐस नो च्छिज दिपर प्रिक घंति तो जो जो करेंगेट बिद्द को टाइंट दिकारवन खेमेंगी हुप्र the products and services in these units will be provided in two modes namely self-service and assisted modes with self-service mode being available 24 into 7 into 365 basis the banks are also free to engage the services of digital business facilities and business correspondence to expand the footprint of the db use what is very important to note in this context is that these physical units will act as a focal point for developing customer awareness and customer education about utilizing various digital facilities to do banking operations to do banking activities including applying for loans and availing loans from the banks in effect this will result in greater credit creation in our country i take this opportunity to appreciate the commendable work done by the indian banks associations the bank which have established these dbus the department of financial services in the ministry of finance my colleagues in the reserve bank for their efforts in setting up these 75 dbus in a very short span of time i once again take this opportunity to welcome the honorable prime minister honorable finance minister and other dignitaries and all other participants to this important event thank you dhanubad namaskar thank you sir कमिस्टे चाबनेट कोलीक्स, जवनर ट्रसर्व बंक फिडिया हूआ औ ड्यूद्टेट दिच्थमिनस्टर्ट्टा एफ डेप्टिछ्ट जवनर। जवंटर्ट जटेर्न गवंद इसे जो फुबएब भी जो बादार इंट्राइशन जो ब्विब्ट अ उड़ा और ने जो बीडिट जो फिन अई प्रेज वे रिप्राद हो उडिट जो अजये विप्टि प्रॉट दिट बिधन अजये जोब जोडिति जोड़िक प्विट प्विटेट प्विट इंटिट digital payments, digital transactions, account aggregators, open network for digital commerce have emerged and very swiftly at that even despite 2019. Even more interesting is the level of acceptance common Indian people have shown in adapt to technology driven financial inclusive schemes of Government of India. During Amartakal, Honorable Prime Minister, considering your vision for greater use of technology and getting digital banking into India, the Scheduled Commercial Banks are establishing 75 digital banking units in 75 districts of our country. DBUs will enable people who do not have a personal computer, who do not have a laptop or do not have even a smartphone to be able to access banking services. They can do it digitally and without a paper in hand, meaning in a paperless mode. For those who are not even tech savvy, there is a mode where they can be facilitated to avail of these paperless services. As Ursa Bank Governor explained, they will be paperless. The operations will be 24 by 7 available. DINRAD services is available. Even cash deposit facilities or opening of a deposit or fixed deposit or recurring deposit. You can avail of all these services. Government's credit link schemes through the JEMSAMARTH portal will also be available for ordinary users. MSMN and retail services can benefit out of it. As was explained, financial literacy can be promoted through these units. Financial inclusion and digital banking go another mile in achieving greater digitizing and formalizing of Indian economy. I urge all the representatives who are present here today to spare at least some time each day to promote literacy, financial literacy, digital education for the bank customers and for all those business units which are small in your neighborhood. Popularizing digital banking is important. Also, the most important aspect is that it is going to be cost effective for the consumer. It is going to be absolutely safe and secure for them to use it. These thoughts will have to be promoted by the bank agents, meaning banking agents, banking correspondents, bank managers and all officials so that greater formalization of the Indian economy can be achieved. And finally, I congratulate the RBI and the Indian Bank Association for very speedy implementing this in a very efficient manner. I am sure that our collective efforts, the DBUs, will go a long way in giving further interest to digital banking in India and help our economy to move towards a cashless and inclusive economy. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. अभर्षान के शेषिए के रखार्षा स्बार्षा के बिजिश्वकरा के लिए कितना क्रांती कारी है, इसका उदारन भारत ने ने डिजिटल इंडिया भिजान के तौर पर पूरे विश्वकरे सामने रखा है. माननी ये प्रधान मंतरी श्री नरेंदर मोदी जी के नेतरत्व में डिजिटल इंडिया का संकल्प आज देश को नित नई उचाईयां प्रदान कर रहा है आठ वर्षों की ये यात्रा देश की जन्दा के लिए अनेक सुविधाओं को लेकर आई है आजादी के साथ दशकों तक भी गरीबों के लिए बैंक अकाउंट सुलब ना होने से लेकर पिछले सिर्फ आठ सालों में 47 करोड जन्दन खाते खुलने की ये यात्रा हर सुविधा के लिए लाइन लगाने से लेकर जन्दन, आधार और मोबाइल की ट्रिनिटी से एक मजबूत डिजिटल वित्तिय एकोसिस्टम की ये यात्रा कुछ सौ स्टार्ट अप से लगभग 80,000 स्टार्ट अप की ये यात्रा प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी के विजन के अनुसार लगातार आगे बढ़ दही है जहां लक्ष सिर्फ एक है तकनीक का लाव देश के अंतिम व्यक्ति तक पहुँचे आजादी के अमरित महुटसब में माननी प्रधान मंतरी श्री नरेंद्र मोधी जी के विजन के नुरूप Go Digital के उदेश के साथ देश के हर कोने में देश के हर व्यक्ति को डिजिटल तकनीक के माध्यम से सभी बैंकिंग सुवधाएं देने के लिए साकार हुई है डिजिटल बैंकिंग यूनिट डिजिटल बैंकिंग यूनिट में बैंकिंग से संबंधित सभी कार्य पूरी तरह डिजिटल माध्यम से कागज रहत यानी पेपरलेस, सुगम और सुरक्षित रूप से करने की सुविधा दी जाएगी डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स में सेल्फ सर्विस जोन के अंतरगत, इंटरनेट बैंकिंग के सुविधा, डिजिटल सेवाओं के लिए टैब, EKYC या वीडियो KYC का उप्योग करके खाता खोलने की सुविधा, महतुपूर्ण बिलर्स द्वारा बिल भुगतान की सुवि ये सेल्फ सर्विस जोन साल के 365 दिन और दिन के 24 घंटे सेवा में रहेंगे, वहीं दूसरी ओर डिजिटल अजिस्टन्स जोन में ग्रहकों की ऑन बोर्डिंग, डेबिट कार्ड जारी और अनब्लॉक करना, मोबाइल बैंकिंग और इंटरनेट बैंकिंग सहायता, ग्रहक शिकायतें और शिकायत प्रबंधन, सावधी और आवरती जमाखाता खोलने की सुविधा, ग्रहकों के लिए मोबाइल बैंकिंग, इंटरनेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और फास्टेग है तू डिजिटल किट, और साथ ही व्यापारियों के लिए UPI QR कोड, भीम, आधार, POS के लिए डिजिटल किट जैसी सुविधाएं उपलब्द रहेंगे। समर्पित है। समस्यलो, तैरायेक, निद्रलेमी, मानसिक समस्यलो, रुत्तु समस्यलो, अन्निरकाल, दीक्क कालिक व्याधुलकू, प्रच्चिलिक होमियो वैद्यम। अंडरिकी अंधुपाटिलो, अंतर जोतिय होमियो वैद्यम, स्री साय होमियो स्टोर्स आइन क्लीनिक। मी आरोग्य समस्य ये देना, इपड़ु परिशकारं साथ्यम। साइड अफेक्ट लेनी वैज्यम्तो, संपोर्न आरोग्यें को रकू। संप्रदिन चंडी, स्री साय होमियो, क्लीनिक का एंड स्टोर्स, भावानी नगर, अंबित करनागर रोग, ओल्ड अलवर्ड, सिकिंद्वाबाद, संप्रदिन चालसुना, फोल मंबर्स, 90-0075-1751, मर्यू, 90-0042-2525 अब मैं मानिये प्रदान मंत्री जी से निर्जन करता हूँ कि वे हमें अपना मारदर्शन वा आश्र बचन पदान करें, मानिये प्रदान मंत्री मोदर्दी वित्त मंत्री, निर्मलाजी, केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे अन्ट्य सहयोगीगाण, आरिवियाई गवर्णर, विभिन्न मंत्रालों के सचीव, देश के अलग-अलग कौने में मुख्यमंत्री, मंत्री परिशत के लोग जो इस कारकम का नितरुत्व कर रहे हैं, अर्थनीती से जुड़े सभी जानकार, बैंकिंग सेक्टर के एक्सपर्ट्स, अन्य महानुभाव, देवी और सज्जनों, 75 डिजिटल बैंकिंग युनिट्स, इसके सुभारम के इस आउसर पर, सभी देश्वास्यों को हार्दिक सुपकामनाएं, आज देश डिजिटल इंडिया के सामर्थका, फिर एक बार साक्षी बन रहा है, आज 75 डिजिटल बैंकिंग युनिट्स, देश के 75 जिलों में, धरातल पर उतर रही है, मैं इस मिशन से जुड़े सभी लोगों हमारे बैंकिंग सेक्टर को, हमारे RBI को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, सातियों, भारत के सामान्य मानवी के जीवन को, आसान बनेने के जो अभियान देश में चल रहा है, डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स, उद दिशा में एक और बड़ा कदम है, यह एक सिर्फ एक ऐसी विशेश बैंकिंग व्यवस्ता है, जो मिनिमम डिजिटल इंफ्रास्रक्टर से, मैक्सिमम सेवाएं देने का काम करेगी, यह सेवाएं कागजी लिखापटी और जन्जटों से मुक्त होगी, और पहले से कहीं जादा आसान होगी, यानि इन में सुविधा होगी और एक मजबूत डिजिटल बैंकिंग सुरक्षा भी होगी, गाओं में, छोटे शहर में कोई व्यक्ति जब डिजिटल बैंकिंग यूनिट की सेवाएं लेगा, तो उसके लिए पैसे भेजने से लेकर लोन लेने तक सब कुछ आसान हो जाएगा, ओनलाइन हो जाएगा, अब कल्पुना करिए, एक जमाने में जब एक ग्रामीर को, हमारे गाओं के नागरी को, एक गरीब को, छोटी छोटी बैंकिंग सेवाओं के लिए संगर्स करना पड़ता था, उसके लिए ये बहुत बड़ा कदम हुआ करता था, लेकिन आज, बहुत आसानी से, इस बड़लाव को, वो जीने के लिए आनंदित हो जाएगा, उत्सहित हो जाएगा, साथ कियों, हमारी सरकार का लक्ष, भारत के सामान्य मानवी को, एमपावर करना है, उसे पावर्फुल बनाना है, इसलिए, हमने समाज के अंतिम पायदान पर खड़े व्यक्ति को, ध्यान में रखकर, नीतियां बनाई, और पूरी सरकार, उसकी सुविधा और प्रगति के रास्ते पर चली, हमने दो चीजों पर एक साथ काम लिया, पहला, बैंकिंग व्यवस्ता को सुधारना, उसे मजबूत करना, उसमें पारदर्शीता लाना, और दूसरा, वित्तियस समावेश किया, फाइनांशल इंक्लूजन किया, पहले जब बौधिक सेमिनार्स होती थी, बड़े-बड़े विद्वान लोग, अर्थ ववस्ता की, बैंकिंग ववस्ता की, गरीबों की चर्था करते थे, तब स्वाभा विक्रिते, वित्तियस समावेश की बात होती ही थी, लेकिन जो व्यवस्ताएं थी, वो विचारों तक सिमित रह जाती थी, विवस्ताएं इस क्रांतिकारी कारे के लिए, फाइनांशल इंक्लूजन के लिए, समावेश के लिए तैयार नहीं होती थी, पहले सोचा जाता था कि गरीब खुद चल कर बैंक चला जाएगा, बैंक सिस्टेम से वो जूड जाएगा, लेकिन हमने रिवाज बढ़ला, हमने तैय किया, कि बैंक खुद चल कर गरीब के घर तक जाएगे, इसके लिए हमें सबसे पहले गरीब और बैंकों के बीच की दूरी कम कर दी थी, हमने फिजिकल दूरी भी कम की और सबसे बड़ा जरुकावड थी, उस मनोवेज्ञानिक दूरी को भी हमने कम किया, हमने बैंकिंग सेवाओं को दूर सुधूर में घर गर तक पहुंचाने को सर्वुच्च प्रात्फिकता दी, आज भारत के 99 परसंट से ज़्यादा गामों में पाँच किलोमेटर के भीतर कोई न कोई बैंक ब्रांच, बैंकिंग आउटलेट या बैंकिंग मित्र, बैंकिंग कोर्स्पंडन मोजूद है, इसके अलावा देश में जो पोस्ट अफिस का व्यापक नेटवर्ग था, आज इंडिया पोस्ट बैंक के जरिये, वो भी बैंकिंग की मुख्यधारा का हिस्सा बन चुका है, आज देश में हर एक लाख वयस्क, एक लाख वयस्क आबादी पर जितनी बैंक शाखाय मुझूद हैं, वो जर्मनी, चीन और दक्षिन आफ्रिका से ऐसे देशों से भी ज़्यादा है, साथियों, हम सामान्य मानवी के जीवन स्तर को बदलने का संकल्प लेकर के दिन राप मेहनत कर रहे हैं, हमारा संकल्प है व्यवस्ताओं में सुधार का, हमारा संकल्प है पार दर्शिता लाने का, हमारा संकल्प है आखरी पंक्ती में खड़े व्यक्ति तक पहुँचने का, जब हमने जनतन एकाउंट की मुहिम शुरू की, तो कुछ आवाजे उठी की गरीब बैंक खाते का क्या करेगा, यहां तक की इस फिल्ड के कई अक्ष्पर्ड भी नहीं समझ पा रहे थे किस अभ्यान का महत्व क्या है, लेकिन बैंक खाते की ताकत क्या होती है, यह आज पूरा देश देख रहा है, मेरा देश का सामान्य से सामान्य नागरिक अनुभव कर रहा है, बैंक और बैंक खातों की बज़े से हमने गरीबों को बहुत कम प्रिम्यम पर भीमा के सुविधा दी, बैंक खातों की ताकत से जुनने के बाद गरीबों को बिना गारंटी लोन मिलने का रास्ता खुल गया, बैंक एकाउंट होने की बज़र से गरीब लाभार्थ्यों तक सबसीड़ी का पैसा सीधे उनके खाते में पहुचा, बैंक खातों के जरिये ही गरीबों को घर बनाना हो, सौचालई बनाना हो, गैस की सबसीड़ी प्राप्त करना हो, उनको सीधे उनके खाते में दिया जा सका, किसानों को भी तमाम सरकारी योजनाओं से मिलने वाली मदद बैंक खातों की बज़़ से उन तक आसानी से पहुचाई जा सकी, और जब कोरोना महामारी का दोर आया, तब सीधे गरीब के बैंक एकाउंट में, माताओं बेहनों के बैंक एकाउंट में, सीधा पैसा पहुचाया गया, बैंक खातों की वज़़ से हमारे रहडी पट्रिल वारले भाई बहनों के लिए स्वनिदी योजनाभी शुरू होगा पाई, जब कि उसी दोरान विक्सित देशों तक को इस काम में मुश्टिले पेशा रही थे, आपने सुना होगा, अभी अभी आएमेफ ने भारत के डिजिटल बैंकिंग इंफ्रास्टर्चर की भूरी भूरी प्रसाउशा की है, इसका स्रे भारत के गरिवों, भारत के किसानों और भारत के मज़दुरों को जाता है, जिनों ने नई तकनीकों को हिम्मत के साथ, समझ के साथ अपनाया, उसे अपने जीवन का हिस्सा बनाया, साथियों, वित्तिय भागिदारी जब डिजिटल भागिदारी से जुड़ जाती है, तो संभावनाओं का एक नया विश्व खुल्ले लग जाता है, यूपियाई जैसा बड़ा उधारां हमारे सामने है, और भारत इसके लिए गर्व करता है, यूपियाई अपने तिरह की दुनिया की पहली टेक्नोलोजी है, लेकिन भारत में आप इसे सहर से लेकर गाउं तक, शोरूम हो या सबजी का ठेला, हर जगह आप उसे देख सकते हैं, यूपियाई के साथ ही अब देश के जर्ज सामाने के हाथों में रूपे काड की ताकत भी है, एक समय था जब क्रेडिट या डेबिट काड एक एलिट व्यवस्था मानी जाती है, बड़े समाज के रहिशों की व्यवस्था मानी जाते थी, काड भी विदेशी होते थे, उन्हें इस्तेमाल करने वाले भी बहुत गीने चुने लोग होते थे, और उनका इस्तेमाल भी बहुती ही चुनिंदा जगों पर ही होता था, लेकिन आज भारत में सत्तर करोड से जादा रूपे काड सामान्य मानवी के पास है, आज भारत का स्वदेशी रूपे काड दुनिया भर्म सरिनिटी मोडल हाई स्कोल, विजार्थुलेको अम्म वोडी, सामान्य लेको अंधुबाटुलो वुन्न बड़ी, सरिनिटी, मेचल जिल्लारो मेटिगा निलिची, साथिलेरी भलितालनु साथीस्तोंना नेंबर वन स्कोल, सरिनिटी, माप्रेच्चेकतलू, प्रेथी विजार्थी पट्ला विक्तिकत स्रेंथा, एक्टिविटी बेस्टों लर्निंग अडिश्टल क्लास्रोंस, कंप्यूटर लाप, 100% फलितालू, स्पोर्ट्स इन कुल्श्रल अक्टिविटीज, योगा, अभाकस, मर्युवेदिक माथ्स, एदुकेशन, प्लेस विजिट सेरेनटी मोजल हाई स्कूल नाकारम, अड्मिशन सौरिंग प्रोक्रेंस, कॉल 040-271-468-99 और 040-271-486-99 मैं स्विकार किया जा रहा है, टेक्नलोजी और एकोनोमी का ये जोड, एक और गरीब की गरिमा और मद्यमबर को बहुत बड़ी ताकत दे रहा है, तो साथ ही देश के डिजिटल डिवाइड को उसे भी खत्म कर रहा है, साथियों, जैम यानि जन्धन, आधार और मोबाइल की त्री शक्ति ने मिलकर एक बड़ी बिमारी का इलाज भी किया है, यह बिमारी है, ब्रस्टाचार की बिमारी है, पैसे उपर से चलते थे, लेकिन गरीब तक पहुंते पहुंते गायब हो जाते थे, लेकिन अब Direct Benefit Transfer, यानि DBT के जरिये, पैसा जिसके नाम से निकलता है, उसके खाते में पहुंता है, उसी समय पहुंता है, अलग अलग योजनाओं में अब तक DBT के जरिये 25 लाग करोड रुपिय से जादा की राशी ट्रांसपर की जा चुकी है, और कल भी मैं कल देश के करोडों किसानों को वैसे ही 2000 रुपिय वाली किस्त भेजने वाला हूं, भाई और भेनों, भारत की इस DBT और Digital ताकत को आज पूरी दुनिया सरा रही है, हमें इसे आज एक Global Model के रुप में देखा जा रहा है, World Bank तो अब यहां तक कह रहा है कि भारत Digitalization के जरिये सामाजीक सुरक्षा निश्चित करने के मामले में लीडर बन चुका है, Technology वर्ड के सफलतम लोग भी, Technology के दुनिया के जो माहरती है, वे लोग भी भारत की इस ववस्ता की भरपूर सराना कर रहे हैं, उसकी सफलता से बेसयम भी अचंबित है, भाई और भेनों, आप कल्पना करिए, जब डिजिटल भागिदारी और आर्थिक भागिदारी की इतनी ताकत है, तो दोनों की शत्व प्रतिशत ख्शमता के इस्तमाल से, हम अपने देश को किस उंचाई तक ले जा सकते हैं, इसलिए आज फिंटेक भारत की नीतियों के, भारत के प्रयासों के केंद्र में है, और भविश्य को दिशा दे रहा है, डिजिटल बैंकिंग युनिट्स फिंटेक के इस सामर्थ को नया विस्तार देगी, जन्दन खातों ने अगर देश में फाइनेंशल इंक्लूजीन की नीव रखी थी, तो फिंटेक फाइनेंशल रिवालुशन का आधार तयार करेंगे, साथियों, अभी हाली ही में भारत सरकार ने ब्लोग चेन टेक्नलोजी पर आधारित, डिजिटल करेंशी सुरू करने की गोशना भी की है, आने वाले समय में डिजिटल करेंशी हो, या आज के समय में डिजिटल ट्रांजेक्शन्स, अर्थे व्यवस्ता के अलावा भाय, इन से कई अहम पहलू जुड़े हैं, उदान के तौर पर करेंशी छापने में जो खर्च आता है, देश का वो पैसा बचता है, करेंशी के लिए पेपर और इंक हमें विदेशों से मंगाते हैं, डिजिटल एकनामी के जरिये हम इससे भी बच रहे हैं, ये एक अलग तरह से आत्म निर्भर भारत में भारत की बैंकिंग सेक्टर का हमारे आर्बियाई का बहुत बड़ा योगदान में मानता हूँ, साथ ही, कागज की खपत कम होने से परियावरण को भी एक बड़ा लाब होगा, साथ ही, बैंकिंग आज वित्तिय लेंदेन से कहीं आगे बढ़कर गुड गवर्नेंस और बेटर सर्विस डिलिवरी का भी एक माध्यम बन चुकी है, आज इस व्यवस्ताने प्राइवेट सेक्टर और लगूद्योगों के लिए भी ग्रोथ की असिम संभावनाओं को जन्म दिया है, आज भारत में ऐसा सायद ही कोई शेत्र हो, जिसमें टेक्नोलोजी के जरिये, प्रोडक्ट और सर्विस डिलिवरी, एक नया स्टार्ट अप इको सिस्टिम न बन रहा हो, आप देखिए, आज आपको बंगाल से अगर सहच चाहिए हो, या असम से आपको बैब्बू प्रोडक्ट की जरुद्ध हो, अगर आपको केरल से हब चाहिए हो, या लोकल रेश्टोरन से कोई पसंदीदा चीज खाने के लिए मंगवानी हो, या फिर आपको कानून से जुड़ी सलहा की जरुद्ध हो, हिल्थ के लिए कोई सलहा की जरुद्ध है, या गाउं में बैटे किसी युवा को, शहर के किसी टीचर से क्लास लेदी हो, चाथियों, डिजिटल इंडिया ने वो सब मुम्किन कर दिया है, जिसकी हम कुछ साल पहले कल्पना भी नहीं कर सकते थे, चाथियों, डिजिटल इकानामी, आज हमारी इकानामी भी और हमारे स्टार्ट अप वर्ल्ड की भी, मेक इन इंडिया और आत्म निर्भर भारत की बहुत बड़ी ताकत है, आज हमारे छोटे उद्योग, हमारी MSMEs, जेम जैसी व्यवस्ता के जरिये, सरकारी टेंडरों सी भी भागीदारी कर रहे हैं, उन्हें व्यापार के नए आउसर मिल रहे हैं, जेम पर अब तक धाई लाग करोड रुपिय के ओर्डर दिये जा चुके हैं, आप आकलन कर सकते हैं, इससे देश की लोकल एकोनॉमी को, वोकल फॉर लोकल के मिशन को कितना बड़ा लाभ हुआ होगा, डिजिटल बैंकिंग युनिट्स के जरिये, इस दिशा में अब कई और नए आउसर पैदा होंगे, हमें इस दिशा में इनोवेशन करने होंगे, नई सोच के साथ नए आउसरों का स्वागत करना होगा, साथ क्यों, किसी भी देश की अर्थेववस्ता उतनी ही प्रगसी सिल होती है, जितना वहां का बैंकिंग सिस्टिम मजबुत होता है, आज भारती इकडामी एक निरंतरता के साथ आगे बढ़ रही है, कि इसलिए मुम्किन हो रहा है, क्योंकि इन आठ वर्षों में देश 2014 के पहले वाले फोन बैंकिंग सिस्टिम से डिजिटल बैंकिंग पर सिप्ट हो गया है, 2014 से पहले की फोन बैंकिंग आप लोगों को भली भाती याद होगा और समझ गए होंगे, बैंकों को उपर से फोन आता था, और तै होता था कि बैंक कैसे काम करें, किसे पैसे दें, इस फोन बैंकिंग राजनीती ने बैंकों को अस्वरक्षित कर दिया, गड़े में उतार दिया, देश की अर्थे बवस्ता को अस्वरक्षित कर दिया था, हजारों करोड के गोटालों के बीच निरंतर गोटाले ही गोटाले की खबरें आया करती थी लेकिन अब डिजिटल बैंकिंग से सब पारदर्सी तरीके से चल रहा है हमने NPA की पहचान के लिए पारदर्सीता लाने की दिशा में काम किया है लाखों करोड रुपिये बैंकिंग व्यवस्ता में वापिस आए हमने बैंकों को री केपिटलाइज किया विल्फुल डिफॉर्टर्स के खिलाप एक्शन लिया प्रिवेंसव अब करप्शन एक्ट में भी सुधार किया गया NPSA जुड़े मुद्दो को सुलजाने में IBC की मदल में तेजी लाई गई हमने लोन के लिए भी टेक्नोलोजी और एनालिटीस के इस्तिमाल को बढ़ावा दिया जिससे एक पारदर्सी और वेज्ञानी की ववस्ता खड़ी हो सके बैंकों के मरजर जैसे महत्वपुर्ण नेनाएं पॉरा पॉलिसी परालिसिस के शिकार थे देश ने उन्हें भी उतनी ही मजबूती से निर्ण किये कदम उठाए आज निर्णों के नतीजे देश के सामने हैं दुनिया सराना कर रही है डिजिटल बैंकिंग उनिट जैसी नई शुरुवार और फिंटों के इनोवेटिव इस्तिमाल के जरिए अब बैंकिंग ववस्ता के लिए एक नई सिर्थ डिवन मेकानिजम तयार हो रहा है हमा इससे उपभगताओं के लिए जितनी अटोनमी है बैंकों के लिए भी उतनी ही सुवीधा और पारदर्शिता है मैं चाहूंगा इस तरह की व्यवस्ताओं को कैसे और व्यापक बढ़ाये जाए कैसे इसे लार्ज स्केल पर आगे बढ़ाये जाए इस दिशा में सभी स्टेक होल्डर्स काम करें हमारे सभी बैंक जादा से जादा लोगों को डिजिटल व्यवस्ताओं से जोड़ने का टार्गेट रखे एक आग्रह मैं आप से करना चाहता हूँ खास करके मेरे बैंकरी सेक्टर के लोगों से कहना चाहता हूँ और बैंकों से जुड़े हुए गाउं गाउं फैले हुए छोटे जो कारोबारी है छोटे व्यापारी है आप दोनों से मेरा आग्रह और जिब आजहादी का अम्रित काल है मैं आप से देश के लिए यह आग्रह करके मैं आशा करता हूँ कि आप इसको पूरा करेंगे क्या हमारे बैंक और हमारे छोटे व्यापारी मिल करके क्या हम एक काम कर सकते हैं क्या हमारे बैंक जो बैंक ब्रांच है चाहे शेहर हो या गाह हो वो अपना जो उनका खेत्र है उछ खेत्र के कम से कम सो व्यापारी मैं जादा नहीं कर रहा हूँ सिरफ सो व्यापारी वो पूरी तरह डिजिटल लेंदेन वाली व्यापता हंडेट प्रसंट डिजिटल लेंदेन वाली व्यापता अगर हमारे सो व्यापारी आपके साथ जूर के कर लें तो आप कल्पणा कर सकते हैं कितना बड़ा रिवोलूशन का हम फाउंडेशन तेयार कर देंगे भाईयों बहनों ये देश के लिए एक बहुत बड़ी शुरुवात हो सकती है मैं आगरह कर सकता हूँ इसका लिए कोई कानून नहीं बना सकता नियम नहीं बना सकता और जब आप उसका फाइदा देखेंगे ना फिर मुझे दुबारा सो के दोसों करने के लिए किसी को नहीं समझाना पड़ेगा साथियों हर एक ब्रांच सो व्यापारियों को अपने साथ जोडने का लक्ष रखें आज जंधन एकाउंट की जो सफलता है ना उसका मूल कारण बैंक ब्रांच में बेटे हुए हमारे छोटे मोटे जो साथी है हमारे मुलाजीम है उन्होंने उस समय जो मेहनत की गरीब की जोपड़ी तक जाते थे सेटरडे संडे भी काम करते थे उसके एकाण जंधन सफल हुआ उस समय जिन जिन बैंक के हमारे साथियों ने जंधन को सफल किया आज देश उसकी ताकत देख रहा है अगर आज जो बैंकिंग वहुस्ता को देखते हैं जो ब्रांच को समालते हैं वो अपने ख्षेत्र के अपनी बैंक के कमांड इरिया के सो वेपारियों को प्रेरित करें एजुकेट करें उनको जोड़ें आप एक बहुत बड़े रिवोलुशन के नेत्रुत आपके हाथ पे होगा मुझे विश्वास हैं यह शुरुवात हमारे बैंकिंग सिस्टिम और एकनॉमी को एक ऐसे मुकाम पर ले जाएगा जो फ्यूचर रेडी होगा और ग्लोबल एकनॉमी को लीड करने की काबिलियत रखेगा इसी शुब कामनाओं के साथ मैं भारत के वित्नमंत्री भारत का वित्नमंत्राले हमारे आर्बियाई गवरनर आर्बियाई की टीम हमारे बैंकिंग सेक्टर से जुड़े हुए सभी छोटे मोटे साथी आज आप सब मेरी तरब से बहुत बहुत अभिनंदन के अधिकारी हैं क्योंकि आपने देश को एक बहुत बड़ी सोगात दी हैं और देश किवासियों को भी इस अनमोल सोगात के लिए दिवाली के पुर्व इस महत्पुन सोगात के लिए और आजादी के 75 साल और 75 डिजिटल बैंकी युडिट अपने आप में सुभग संयोग हैं बहुत बहुत चुपकाम नाएं, बहुत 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 भँपनेवाद. पिल्टि कलनु साकारम चेसे नम्मकमेन संस्ता VRR Constructions. Please visit VRR Constructions, Varatex Plaza, near Radhika Theater, Ecl X Road, Hyderabad. Call to 9100-88-5512, 9100-88-5512.